हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी पूर्व सैनिकों के लिए और पेंशनर्स के लिए दो इम्पोर्टेंट अपडेट है दोस्तों, जहां पे पूर्व सैनिकों के लिए बहुत सारी वेलफेयर सर्विसेज हैं जो कि सरकार द्वारा चलाई गई हैं और जिसमें कि जो है 50 लाख से लेकर 30 लाख रुपए तक का जो है बेनिफिट मिलता है। इसके अलावा दोस्तों जो है कई अन्य वेलफेयर सर्विसेज ऐसी हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ पूर्व सैनिकों के लिए हैं, जिसमें उनको सालाना जो है चौबीस हज़ार, छत्तीस हज़ार मिल रहा है। और सिर्फ दोस्तों इन्फॉर्मेशन के अभाव में जो है नहीं लोग यूज़ कर पाते हैं। दोस्तों एक तो जो है अभी सरकार द्वारा जो है जनवरी फरवरी के महीने में लिस्ट जारी कर दी जाती है और उसमें जो है जो भी पूर्व सैनिकों के अलग-अलग बेनिफिट है उसकी लिस्ट और उसकी लास्ट डेट तय की जाती है, वो दोस्तों लिस्ट जारी कर दी गई है। और दूसरा दोस्तों जो लोग जॉब में हैं और जो लोग रिटायर्ड हैं, हम बात करें दोस्तों सैनिकों और पूर्व सैनिकों के लिए, उनके लिए कुछ अलग-अलग स्कीम्स हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इन दो इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों पहले बात करेंगे दोस्तों जो आज की डेट में इंश्योरेंस कवर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर इंश्योरेंस कवर आपको जो है नॉर्मली मिल जाता है तो एक बहुत अच्छी बात है, जहाँ पे आपको जो है इंश्योरेंस कवर जो है अगर स्पेसिफिक पैकेज है पूर्व सैनिकों के लिए या सैनिकों के लिए तो वो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और वो आपको जो है आज की डेट में जो है सैनिकों और पूर्व सैनिकों की बात करें तो डिफेंस सैलरी पैकेज जो है वो एसबीआई की तरफ से बहुत सारे जो है बैंक्स हैं जो कि डायरेक्टली, अ, डिफेंस पैकेज दे रहे हैं और जिसका कि जो है आप यूज़ कर सकते हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है पूर्व सैनिकों को सीधे-सीधे 30 लाख तक का इंश्योरेंस उनको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। अनलिमिटेड एटीएम में ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। और इसके साथ साथ ही दोस्तों जो है उनमें जो है टर्म इंश्योरेंस भी है। उसके अलावा वो जो है अगर हम बात करें और फैसिलिटी की तो इसमें जो है ज़ीरो बैलेंस है। तो कई सारी चीज़ें हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ डिफेंस सैलरी पैकेज में ही मिलता है और इसको जो है सिर्फ और सिर्फ डिफेंस पर्सनल के लिए एप्लीकेबल है। बात करते हैं दोस्तों दूसरे अपडेट की, जहां पे पूर्व सैनिकों को जो है चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस में जो पर मंथ दो हज़ार रुपये मिलते हैं, क्लास फ़र्स्ट से लेकर क्लास ग्रेजुएशन तक, उसकी लिस्ट जारी कर दी गई है और अप्रैल एक से इसकी स्टार्टिंग डेट शुरू होती है और ये जो है आपका चलता है आपका नवंबर तक। तो नवंबर तीस तक दोस्तों आपको इसके लिए अप्लाई करना पड़ता है। तो दोस्तों अगर बच्चे आपके जो है फ़र्स्ट से लेकर ग्रेजुएशन तक हैं तो उनको जो है चौबीस हज़ार तक सालाना मिलता है और आपको जो है सिर्फ़ और सिर्फ एचओडी से स्कूल के या कॉलेज के एचओडी से आपको जो है सर्टिफाई करा के जो है ये जमा करना पड़ता है केएसबी में, केंद्रीय सैनिक बोर्ड की तरफ से, और उसके बाद से दोस्तों आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। सिमिलरली दोस्तों दिव्यांग बच्चों के लिए भी जो है अलग अलग वेलफेयर स्कीम है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों मैरिज ग्रांट की बात की जा रही है, जहाँ पे पूर्व सैनिकों के जो डॉटर्स हैं उनकी जब शादी होती है तो उस पर भी जो है पचास हज़ार सरकार की तरफ से मिलता है। और ये कंडीशन इसकी है कि आप इसको जो है 180 दिन के अंदर अंदर जो आप इसके लिए अप्लाई करें। तो बहुत बहुत आ, सारे इम्पोर्टेंट जो है वेलफेयर प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं और इसको आप टाइमली अगर आप इसको फिल करते हैं तो आपको बेनिफिट मिलता है। दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, पेंशनर्स के लिए। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.